लालू जी दलितों के ऊंचा किए हैं और ज्ञान दिए हैं लालू जी कि लड़ो संघर्ष करो अपना अधिकार लो।
हाँ। हम्म।
लालू के राज में था तो अभी सब कुछ कुछ बना है।
नीतीश जी के राज में क्या हुआ?
कहाँ कुछ नहीं मिला है।
nitish kumar तो बोलते हम बहुत कुछ किए हैं।
कहाँ के तो
वो दल बदलू सरकार है पलटू राम है।
दल बदलू सरकार।
वो देखिए कभी ये छोड़ के जदयू छोड़ के आ चल जाते हैं भाजपा में।
हाँ।
भाजपा जब होता है तो राजद में अप डाउन करते रहते हैं।
राजद राजद
आप कहते हैं कि अरे हम कहाँ बदलाव हुए हैं, बदला तो आप लोग हुए हैं, हम तो मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री हैं।
हाँ। हाँ।
प्रधानमंत्री आवास योजना जो है अभी एक गांव में भी एक आदमी का भी नहीं मिला है।
हम्म।
उसमें कहते हैं कि ज़मीन कागज लाइए, तो दलितों का तो ये गरमजरुआ ज़मीन में वो कागज़ कहाँ से लाएगा।
हम्म। भरोसा है तेजस्वी पे?
आ, अगर tejashwi yadav आएंगे तो वोट तो मिलबे करेगा, वो तो हम लोग समर्थ हैं।
कामी क्रोधी लालची उससे राजनीतिक न होई।
हम्म।
राजनीति करे कोई सूरमा, जाति बरन कुल खोई।
bihar विधानसभा चुनाव करीब है, ऐसे में हम लोग गांव में जा रहे हैं, लोगों का मूड जान रहे हैं कि लोग क्या चाहते हैं। 25 में nitish kumar को ही चाहते हैं या इस बार बदलाव करने के मूड में है। हमारे साथ यहाँ कुछ लोग हैं, क्या करेंगे? 25 चुनाव नजदीक है, बदलाव चाहते हैं कि nitish kumar ठीक है?
देखिए बदलाव तो होना ज़रूरी है, लेकिन कोई भी अगर आता है तो कुर्सी का दस्तूर है कि जो कुर्सी पर बैठता है वही चीज़ का लागू करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ हाई मीडिया वाला लाइट कर देता, हाईलाइट कर देता है कि पेपर छाप देता है और टीवी पर चला जाता है कि पूरा गांव स्वच्छ हो गया।
हम्म।
जहाँ कि एक भी गांव में नल जल की व्यवस्था नहीं है, चौर चौराहे पर शौचालय नहीं है।
दारू बंद होने से जवान जवान लोग लड़का बर्बाद हो गया।
हम्म।
और दारू है ये दुनिया भर के हर तरह के दारू है, जो हर तरह के सामान है जो है बिकना शुरू किया है और बर्बाद हो गया, बहुत आदमी नुकसान हो गया। दारू खुला रहता था, सरकारी में जाता था जो पीता। आप पकड़िए किसको, क्या रोड पर है जा रहा है और लड़खड़ा रहा है और जा रहा है तो जाने दिए, अगर वो है ये हल्ला गुलाल करते जा रहा है तो उसको पकड़िए।
हम्म। हम्म। हाँ।
हाँ? और वो
शराबबंदी खत्म कर देनी चाहिए आपके हिसाब
एकदम है जो शराबबंदी नहीं जो करेगा तो तनी नुकसान हो, आदमी नहीं मर रहा है।
हाँ, चलिए यहाँ पे हैं लोग, लोगों से हम बातचीत की, चुनाव नज़दीक है, ऐसे में और भी कुछ लोग हैं, इनसे भी बातचीत करेंगे। क्या नाम हुआ बाबा?
हमारा हमारा नाम हुआ राम इकबाल दास।
हाँ हाँ, क्या सुविधा मिला है सरकार से कुछ कि नहीं?
हमारा तो कोई सुविधा नहीं मिला है।
कुछ नहीं?
नहीं।
नल जल योजना, शौचालय, पक्का घर।
कुछ नहीं कुछ नहीं। कुछ कहाँ पक्का घर बना के कौन दिया है?
हाँ।
वो सब कमा कमा के बनाया है।
हाँ।
लालू के राज में था तो अभी सब कुछ कुछ बना है।
लालू जी के राज में कुछ कुछ बना है, नीतीश जी के राज में क्या हुआ?
हम्म। कहाँ कुछ नहीं मिला है।
कुछ नहीं।
नहीं तो भूखे डोल रहा है सब।
भूखे डोल रहे हैं।
तो और क्या।
nitish kumar तो बोलता हम बहुत कुछ किए हैं।
कहाँ के तो बोला कि कारखाना बनवावेंगे बहुत चीज़ बनवावेंगे कि यहाँ के लोग परदेस नहीं जाएगा तो कहाँ कुछ बनाया?
हम्म। हम्म। हाँ कुछ ना बना।
कहाँ?
नल वल कुछ ना, शौचालय उचालय कुछ नहीं है।
कुछ नहीं बना है।
हम्म। क्या है आपके क्या टोला में ज़्यादा समस्या दिख रहा है?
ये तो लालू के राज में स्कूल बना है।
हाँ, लालू जी के राज में स्कूल बना है।
हाँ और क्या बना है?
तो सब ला, सब लालू जी के कहते हैं कि लालू जी कुछ काम नहीं किए।
तो और क्या वो था तो उसका ज़िंदगी में तो बनवे किया है।
कहते लालू जी कुछ नहीं किए, जंगल राज था।
तो जंगल राज कैसे था?
लालू नहीं रहता था दलित
हाँ।
हाँ।
जीता नहीं।
क्या क्या बोल रहे हो चाचा?
लालू जी दलितों के ऊंचा किए हैं और ज्ञान दिए हैं लालू जी कि लड़ो, संघर्ष करो, अपना अधिकार लो।
हाँ। हम्म।
इसलिए उनका रीजन में बहुत सारी इंदिरा आवास जो है, इंदिरा आवास उन्हीं का रीजन में जितना भी देख रहे हैं मकान टूटी फूटी वही उन्हीं का बना हुआ है।
हम्म।
nitish kumar के अभी तो कुछ नहीं बना है उनका।
हाँ।
प्रधानमंत्री आवास योजना जो है अभी एक गांव में भी एक आदमी का भी नहीं मिला है।
हम्म।
उसमें कहते हैं कि ज़मीन कागज़ लाइए, तो दलितों का तो ये गरमजरुआ ज़मीन में वो कागज़ कहाँ से लाएगा।
हम्म। दलितों पे ध्यान Lalu Yadav दे, nitish kumar कुछ नहीं किया।
ध्यान लालू जी दिए हैं, आप कुछ नहीं किए हैं।
हम्म।
और शिक्षा पर है तो शिक्षा का भी देख लीजिए दस्तूर कि स्कूल में शौचालय नहीं है। हर गांव में जैसे स्कूल है दो महला तीन महला, और ग्राम कुशपर में एक महला में डेढ़ सौ बच्चे लग रहते हैं।
हम्म। क्यों ये महादलित टोला है, इसीलिए आप लोगों को अनदेखा किया जा रहा है क्या?
इसी महादलित के टोला के कारण ही मैंने बड़े बड़े पूंजीपति लोग हैं ना, नेता विधायक, इसलिए वो नहीं देख रहे हैं।
हम्म।
छोड़ो ना, हमको इलेक्शन आता है तो वोट ले लेते हैं ना, ये कह के अपना हाथ जोड़ के वोट मांग लेता है, फिर उसके बाद पाँच साल नहीं आते हैं, नहीं आते हैं।
हम्म। आके हाथ जोड़ के वोट मांग लेते हो दलित टोला में आके, पाँच साल उसके बाद नहीं आते हैं, इसीलिए बदलाव करेंगे।
इसलिए बदलाव होना बहुत ज़रूरी है।
स्मार्ट मीटर लगा है कि नहीं?
स्मार्ट मीटर लगा हुआ है, ले, लेकिन बिजली बिल जो है एक आदमी का महीना में पाँच सौ हज़ार रुपये आता है।
हम्म। ढेर बिजली बिल आ रहा है। हम्म।
अब बताइए कि वो घर में है बिजली बिल और एक पंखा, उसमें कितना बल्ब जलेगा, कितना बिल उठेगा, पाँच सौ हज़ार।
हम्म। हम्म।
इसलिए वो चाहिए था कि गरीब का टोला है, फ्री देना चाहिए।
हम्म।
दिल्ली में है जो फ्री मिलता है।
tejashwi yadav भी कह रहे हैं कि हम फ्री देंगे, हमारी सरकार आती है, भरोसा है तेजस्वी पे?
आ, अगर tejashwi yadav आएंगे तो वोट तो मिलबे करेगा, वो तो हम लोग समर्थ हैं।
हाँ, tejashwi yadav के साथ है।
हाँ, नवयुवक है, हम करेंगे समर्थ।
हाँ, nitish kumar को नहीं सपोर्ट करेंगे।
नहीं, अभी नहीं करेंगे, वो दल बदलू सरकार है, पलटू राम है।
दल बदलू सरकार।
वो देखिए कभी ये छोड़ के जदयू छोड़ के आ चल जाते हैं भाजपा में, भाजपा जब होता है तो राजद में अप डाउन करते रहते हैं।
हाँ। राजद, राजद जे
आप कहते हैं कि अरे हम कहाँ बदलाव हुए हैं, बदला तो आप लोग हुए हैं, हम तो मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री हैं।
हाँ। हाँ।
अरे भाई, तो मुख्यमंत्री है तो आपको देखना चाहिए ना कि कौन गांव में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। आप प्रतिनिधि जो है वहाँ का प्रखंड का, उस पर दबाव कीजिए, नहीं काम करता असेसमेंट कीजिए, पैसा सरकार के है।
हम्म। हम्म। कहते गांव गांव में नल पहुंचा दिए हैं।
अरे भाई, नल पहुंचा दिए हैं तो आप देख लीजिए कि पानी बह रहा है। यहाँ है ग्राम कुशपर में, जो यहाँ बारह सौ का बस्ती है, बारह सौ बोर्ड हुआ है वो, हाँ बारह सौ घर है, वहाँ देखिए कि किधर पानी बह रहा है।
हम्म। बारह सौ घर है दलितों के, बारह सौ घर। हाँ। हम्म।
अगर बह रहा है तो देखा जाए।
वो लोग अपना खाली हाईलाइट कर दिए हैं कि जिसमें ऐसा टीवी वगैरह देखे तो कहा कि हाँ सर स्वच्छ बाँध चल रहा है।
हम्म। हम्म।
घर में बारह हज़ार रुपया जो शौचालय का मिलता था, एक आध गो के शायद मिला होगा तो ना कह सके, लेकिन यहाँ सब अपना पैसा से मजबूरी में बनाया कि चारों पट्टी किसान है, बोलता है तो जाता है। एक बार एक बार अभियान चला था कि जो रोड पर बैठ रहा है उसको फोटो खींच के लाइए।
शौचालय जाते थे खेत। हम्म। हाँ।
लोग वार्ड सदस्य थे एक बार, तो कहा गया कि जो रोड पर बैठता है तो हम लोग देखते हैं कि हर का माँ बहन बैठे हुए हैं तो उसको क्यों फोटो हम भेजेंगे।
हम्म। शौचालय करता उसका फ़ोटो खींच। हम्म।
हम लोग ऐसे ज़्यादा कहते थे कि नहीं कोई बैठता है।
हम्म।
तो अभी तक भी शौचालय चौक चौराहा पर नहीं है। आदमी का अगर मान लिया जाए कि आप लोग भी आए हुए हैं और कहीं आपका मन लगे तो कहाँ जाइएगा, आखिर किसी का घर में जाइएगा। लेकिन अगर वहाँ अगर रोड पर रहता है, स्कूल है, तो आदमी जाता है कि नहीं स्वच्छ है।
यहाँ घर में भी नहीं है, बहुत सारे लोगों के घरों में शौचालय अभी भी जाते हैं खेत में।
बहुत सारे लोगों का नहीं है अभी नहीं, हाँ जाते हैं खेत में।
हाँ।
तो इसलिए कहते हैं कि इस पर मुख्यमंत्री का ध्यान होना चाहिए, कम से कम एक एक बार तो अपने से अस्त्र से घूम के देखना चाहिए उनको।
हम्म। चलिए, क्या लग रहा है 25 में nitish kumar ही रहेंगे या बदलाव होनी चाहिए?
राजनीति के बारे में नहीं, राजनीति इतना गंदा कोई चीज़ें नहीं है, कोई चीज़ नहीं है।
हाँ, राजनीति इतना गंदा कोई चीज़ है। हाँ।
नहीं तो अगर राजनीति के नेता लोग अगर सही हैं, सही होता तो देश का उद्धार हो जाता।
हम्म।
समझे? काम सुन लीजिए, नोट करिए, कामी क्रोधी लालची,
हम्म।
कामी क्रोधी लालची, उससे राजनीतिक न होई।
हम्म।
राजनीति करे कोई सुरमा, जाति बरन कुल खोई।
हम्म।
इतना करना पड़ेगा तब। आज तो सभी है, सभी भुलाना पेट का धंधा है, ये जगह अंधा है।
तो अभी तक कौन सुरमा है आपके नज़र में?
सुरमा कम है, सुरमा में है जो कि दुनिया में है, बहुत से नहीं सुरमे हैं, और ना तो एक को सुरमा नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसको सेल्फ नॉलेज नहीं है, वो एक को सुरमा नहीं है।
चुनाव करीब है, अब सुन रहे हैं जनता को कितनी परेशानियां हो रही है। न पीने को जल है और न जाने को शौचालय है। खेतों में जाना पड़ता है, वहाँ से भी इनको भगा दिया जाता है। जो सरकार दमा, तमाम तरह के दावे करती है वो अब जब गाँवों में जाएंगे तो पूरी तरह से पूरे नहीं हो रहे हैं। इनकी क्या समस्या थी हमने आपको बताया। बाकी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। धन्यवाद।